नमस्कार दोस्तों एक्जाम गुरेकेडवी के ओफिशियल यूट्वी प्रेनल पर आप सभी का स्वागत है दोस्तों इस वीडियो में आपको आपको जो है आंसर बताना है तो चली स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को लेकिन से बले में बता दूब कि अगर आप इस वीडिय आपको आज के करेंट अपर के पीडिया पेली में जागी और नीचे मेरे फेस्बुक पेज और टेलिग्राम चैनल का भिलनी में जाएगा तो इनको भी आप जोइन कर लेए यहाँ पर भी आपको जीएस और करेंट अपर के रेगलर अपडेट मिलते रहते हैं और देखिए इस चैनल से ऐसे ही जीएस और करेंट अपर के वीडियो का आटमेटिक नोटिफिकेशन पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आई कॉल प्रेस का नाम अप बली इससे आपको मेरे अगले सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आटमेटिक और सबसे बले मिल जाएग क्या है तो इसका सही हुतर है अनुपम खेर और जो दोसरा कोशन अपडियमान आपको जाता है कि हालही में कि सर्कार्थ दवारा मोबस सेवा की सुरुआत की गई है तो दीखिए इस की सुरुआत की गई है ओरिसा सरकार की द्वारा तो ये दोनों फैक्ट आप प्याज पर पहुंचे हैं और दीखिए एक खास बता रहे हैं इस साल यानि कि 2018 में जो आपके बच्रम पुणिया जी है इन्होंने जो है कावन विल्ड गेम्स में और एसीन गेम्स में स्वांड पदगी रहा था और अभी हाली में जो आपका विश्यो कुस्ती चैंपिनस्टी और इसके साथ में उन्होंने टोटल है टोटल पांच पदगी रहे हैं तो टोटल पांच पदगों में दो स्वांड पदग और एक जो आपका रज़त पता है सामिल है तो यह सभी एक्स्ट्रा जानकारी याद रखना आपको लेके सबसे पहले क्याद रखना है कि बजरम कि भारत और सिंगापूर के बीच में सिंगापूर इंडिया मैरी टाइम बाइ लेतरल एकसरसा यानि कि जो आपका ये युद्ध्यभयास है सिंब्ध्यभयास इसका जो पच्चीसवा संस्क्राड है िट कहां पे आइजित किया गया तो दीखे अभी ये कल श्टार्टवा ये आजित क्या जाएगा 10 से 21 नॉमबर 2018 तक और दीखिए एक और खास भात है जो आपका ये सिम्बैक्स युदाब्यास है ये 1994 के बाद का सबसे बड़ा युदाब्यास होगा क्योंकि ये कई चरणों में जो है 10 से 21 नॉमबर तक आजित होगा भारत के अंडमान सागर और ब जानिबास चलेगा ठीक है और दीखिए जो आपका तीसरा प्रस्णा ही है कि हाल ही में किसे भारती प्रतियसपर्दा आयोग यानि की Competition Commission आप इंडिया का नया अध्यक्ष न्यूक किया गया है तो इनका नाम है असो कुमार गुपता जी ने सुधिर मित्तल कास्तान लिया है और दीखिए असो कुमार गुपता के बारे तो बात कर लेते हैं इनका कारेकाल कब तक होगा दीखिए इनका कारेकाल जो ये 25 अक्ट ये हाली में असो कुमार गुपता को Competition Commission आप इंडिया तीख है यानि कि भारती प्रतियसपर्दा आयो का अध्यक्ष न्यूत किया गया है और इन्होंने अस्तान लिया है सुधिर मित्तल का अप प्रत हम Competition Commission आप इंडिया के बारे में बात कर लेते हैं क्योंकि इसके बारे मै ये प्रतियसपर्दा अधियन्यया में 2002 के तहत की गई थी और इसके असाफना ये एक्टूबर 2003 में हुई थी और दीखे इसने मैं 2009 में पूर्व लुप से कारक्री किया था पूरे भारतपर्स में और दीखे ज़ोआपका प्रतियसपर्दा अधियन्याम 2002 है इसके अनुसा इस फेक पे जी तरी भी फेक्ट है उसमेंश्टीख है तो जू आपका भारती प्रतियस्परदा आयोग है यह जो है corporate मामलों के मंत्राले के अधीन कारि करता है यह पुइंट या रखेगा और यह दिखे जो भारती प्रतियस्परदा आयोग है इसका उद्देश से प्रतियसपर्दा को बोरी तरीके से प्रवाइद करने वाले कारकों की रोक्थाम, ग्रांकों के हितों की सुरक्षा और मुक्ति ब्यापार सुनस्चीत करना है तो ये सबी फैक्ट आपको याद रखने है भारती प्रतियसपर्दा आयोग के बारे में और दीखे चाउद सौधा प्रशन है कि हाल ही में किसे या किने केंद्री प्रतियक्षकर बोर्ड का नया सदस से न्यूक किया गया है तो दीखे इन मेंबर्स का नाम है पीकेदास, अकलेस रजन और नीना कुमारी याद रखेगा कि पीकेदास को और अकलेस रजन को और नीना कुमारी को कींद्री प्रतियक्षकर बोर्ड या निकिए जवाप का central बोर्ड आप डारेक्ट ٹेक्स है ठीख है cvdtd ठीख है इसका सदस से अपकोया है दीखे जो आपका केंदरी प्रतेक्ष कर बोर्ड है इसमें अब टोटल पांच सदसे और एक चेयर मैन हो गए है वरतमान में और दीखे जो केंदरी प्रतेक्ष कर बोर्ड है इसके जो दो अन्य सदसे दीखे तीन के नाम तो मैंने आपको बता दीए पीके दास अकले सरेंजा है इसके वर्तमान में चेर्मेन है सूसील चेंद्र और एक फ़र हम बात कर लेंगे डीडिल में केंद्री प्रतेक्ष कर बोर्ड यानिकी CVDD की दीखिए जो आपका केंद्री प्रतेक्ष कर बोर्ड है यह आयकर विभाग की नीती निर्माण के लिए जो है नोडल एजनसी है और आयकर विभाग जो है भारत का यह जो है केंद्री वित्यमंद्राले के अधिन कारी करता है और दीखिए जो आपका यह केंद्री प्रतेक्ष कर बोर्ड यानिकी CBDT है ये प्रतेक्ष कर नेती निर्माण के संदर में भारत की सर्वोच संसा है और ये बोर्ट जो है देश में प्रतेक्ष कर कानूर प्रोवर्दन के लिए उत्तरदाई होता है तो ये सबी फैक्ट याद रहेगा आप केंदरी प्रतेक्ष बोर्ट के बारे में और देखे पांचो प्रशना की हाल ही में किस बेक्ट को फ्रांस के सर्वोच नागरिक समान सिवलियर डी ला लिजन डी हनर से समानित किया गया है तो देखे इनका नाम रुजरी इनका नाम है जवाहर लाल सरीन और इनको समान ये क्यों दिया गया है देखे इन्हें ये समान भारत और फ्रांस के बीच में सांस्कृतिक सहयों को मजबूत करने तो था फ्रांसिसी बासा के परचार परसार के लिए दीए जो आपके जवाहलाल सरीन है इन्होंने पांस सालों तक पढ़ाई किये जो आपका पंजाब इरिविश्टी है वहाँ पे ठीक है वहाँ पे इन्होंने फ्रांसिसी बासा के पढ़ाई की है और इसके बाद निपूर होने के बाद ये कही अन्य जगों पीपी पढ़ने के लिए फ्रांसिसी बासा और बाद में ये अब निपूर हो गए तो इन्होंने भारत और फ्रांस के बीच में सांस्कृतिक सहयों के लि ये alliance François di Delhi के अध्यक्ष भी है और दीखे तोर साथ हम फ्रांस के बारे में बात कर लगते हैं कि फ्रांस के प्रेजिडेंट है Emmanuel Macron फ्रांस की capital है Paris और फ्रांस की currency है Euro और C.F.P. Frank तो ये सभी fight याद रखे हैं फ्रांस के बारे में भी है और 6 प्रांस की राष्टी कानून विधिक सेवा दिवस किस तिदी को मनायाता है तो दीखे जो आपका राष्टी कानूनी विधिक सेवा दिवस है ये हर साल मनायाता है 9 November को तो ये date याद रखना आपको और दीखे 7 प्रांस की हाल ही में गोवा ने कि स्टरसाइन की पुष्टी के बाद आयाती तो मचलियों पर 6 मा का पर्तिवन लगा दिया है तो दिखे जो आपका गोवा राजह इजदे फारमिली ठीक है दिखे फारमिली के बारे में chemistry वाले होंगे या फिजिक्स chemistry बालुई science group पे जितने होंगे वो farmaline के बारे में जानते होंगे देखे फार्मिली जो है यह आपका farmaline dehyde से तयार कियाता है देखे और इसमें अगर जो है आप कोई भी चीव रख देंगे जैसे कि आपका जो है मचली वगरे कुछ भी रख देंगे इस द्रब्य में ठीक है तो वो खराब नहीं होता है ठीक है वो हमेशा वो ऐसे ही बना रहेगा तो जो मचलिया होती है इंको सड़ने से बचाने के लिए इस पर आपके गोवा राजय में नहीं अपाएंगी तो दूसरे राजयों से अब गोवा में मचलियों के आयातवार प्रतिबन लग गया है ये पॉइंट यह रगेगा और ये प्रतिवन क्यों लगा है जो आपका फार्मिली नामा केमिकल है इसके प्रयोग के कारण और देखे जो गोवा की स्वास्त मंत्री है इनका नाम है विस्वजी तराने ठीक है तो इन्होंने जो है इस पर बैन का एलान किया है और देखे गोवा की बात करें तो गोवा की राजधानी है पंडजी और गोवा के मुक्यबत्री है मनोहार लाल परिकर और गोवा की जो राजयपानेर का नाम है मिर्दुला सिनहाग और देखे गोवा की लोकेशन मैंने कल भी दिखा थी तो आज भी दिखा देता हूँ देखे गोवा जो है आपका जो भारत का दक्षिडी सिराइडिक है अगर कहा जब दक्षिडी नहीं तो दक्षिडी पस्षिमी डिक है तो दक्षिरी पस्यमी सीरे पे जो है आपका इस्तित है और गुवा की सिमाय लगती है आपकी महाराश्टरा के साथ और करनाटका के साथ और देखे आठों प्रशना है कि मो के कैंसर पर आधारी पुस्तक अरीवू किसके द्वारा लिखी गई है तो देखे जो आपकी ये पुस्तक है अरीवू ये लिखी गई है डाक्टर मुरली मुहान चुन्थारू के द्वारा तो यादखना है कि मो के कैंसर पर आधारी पुस्तक अरीवू लिखा गया है डाक्टर मुरली मुहान चुन्थारू के द्वारा और अभियाली में इस पु यहां महिलाने ठीक है जुन्हें ने माउंट एवरेस्ट फदाय किया था 2013 में और यह प्रस जब तक इतिहास जिंदा रहेगा तब तक बार बार पुछाता रहेगा ठीक है और यह हर साल लगबग बगर दस एकजाम होते हैं तो कम चार पांस एकजाम में पुछ रहाता है और डाक्टर की उपादी से समानित किया है तो इनको जो डाक्टर की उपादी से किसे समात किया है युनाइटेट किंग्डम की एक युनिवस्टी जिसका नाम है युनिवस्टी आप स्ट्रैट क्लाइड और देखे दसना प्रशन है कि सांती और विकास के लिए विश्व ग्यान दिवस्था इसकी थीम रही Science a Human Right और दीकि एक और खास बात है 2001 की बात है 2001 में जो अपका UNESCO है इसके द्वारा इस दिन को मनाने की खोश्रा की गई थी तो ये थे आज के करेंटे पर अब हम बात कर लेते हैं आज के Question of Day की दीकिए कल के Question of Day की हमने जो है सूरु में ही चरचा कर ली थी तो जो आज का Question of Day है इसका जो पहला प्रशन ही है कि हाल ही में केंदरी मंत्री मंडल के द्वारा किस राजी में एक केंदरी जंजाती बिस्विदाले के सापना को मंजुरी परदान की गई है तो इसका उत्तर जो है आपको Comment Box में बताना है देखिए ये कल का प्रशन है और अगर आपने कल का वीडियो नहीं देखा तो कल का वीडियो देख लेगा क्योंकि इसका उत्तर जो है आपको कल के वीडियो ही मिलेगा आर्ट्रमिटिक और सबसे बहले मिल जाए तो इसे के साथ बहुत बहुत दने वाद थैंक यू एन है बनाश डे